100 Days of Code के तीसरे दिन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आप इस दिन का नाम यानी कॉन्कैटिनेशन, कॉन्कैटिनेट पढ़ के सोच रहे होंगे ये कॉन्कैटिनेट किस नेता का नाम है। डरिए मत, कॉन्कैटिनेशन सिर्फ वो कॉन्सेप्ट है जिसको यूज करके हम टेक्स्ट और वेरिएबल्स को एक साथ जोड़ सकते हैं। आइए देखें कैसे करते हैं। पिछले दिन हमने सीखा कि यूजर से कुछ इनपुट कैसे लें, उसको वेरिएबल में कैसे स्टोर करें और फिर हमने उसको स्क्रीन पे प्रिंट कर दिया, लेकिन वो बहुत सुंदर नहीं लग रहा था। ठीक है, तो आज हम सीखेंगे कि उस प्रिंट को सुंदर कैसे बनाना है कॉन्कैटिनेट के साथ। अब आप पूछेंगे ये कॉन्कैटिनेट किस नेता का नाम है, ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड वर्ड है। घबराइए मत, वर्ड चाहे कॉम्प्लिकेटेड हो, इस्तेमाल बहुत ही सिंपल होता है। ठीक है, तो कॉन्कैटिनेट का मतलब ये किसी भी दो या तीन या जितनी भी चीजें चाहे एक साथ जोड़ सकता है। कॉन्कैटिनेट के पास ये सुपर पावर होती है कि आप इसको जो भी चीजें दें ये वो एक साथ जोड़ के आपकी स्क्रीन पे प्रिंट कर सकता है। ठीक है, तो इससे आप अपना आउटपुट काफी सुंदर बना सकते हैं। तो हम कल का ही एग्जाम्पल लेंगे जहां पे हमने यूजर से पूछा आपका नाम क्या है, आपको खाने में क्या पसंद है। हम यूजर से इनपुट लेंगे, वेरिएबल में स्टोर करेंगे और फिर कॉन्कैटिनेट यूज करके हम इसको स्क्रीन पे अच्छे से प्रिंट करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हमने ये कोड कॉपी किया आपके ट्यूटोरियल पैनल से और ये हमने यहाँ पे डाल दिया। तो पहले हमने यूजर से पूछा आपका नाम क्या है, वो हमने मेरा नाम वेरिएबल में डाला। फिर हमने यूजर से पूछा आप क्या खाने वाले हैं, उसको हमने डाला मेरा खाना में, और फिर हम प्रिंट करेंगे। यहाँ पे आता है कॉन्कैटिनेट कैसे करते हैं। कॉन्कैटिनेट सिर्फ इतना बताता है कि आप प्रिंट स्टेटमेंट में आपको जो भी चीजें एक ही लाइन में प्रिंट करनी है आप उनको कॉमा डाल के, ये कॉमा है, आप इनको कॉमा के साथ डाल डाल के प्रिंट में ही लिख दीजिए और फिर ये अच्छे से स्क्रीन पे प्रिंट हो जाएगा। तो अब हम ये ट्राई करते हैं। मैं यहाँ पे रन क्लिक करूंगी। कंप्यूटर ने पूछा आपका नाम क्या है, मैंने अपना नाम डाला। आप क्या खाने वाले हैं, मैंने लिखा पाव भाजी, और यहाँ पे इसने एक ही लाइन में अच्छे से प्रिंट कर दिया ऐश्वर्या पाव भाजी खाने वाली है। ठीक है, तो ये आपका होता है कॉन्कैटिनेट। आप इसको प्रिंट के अंदर यूज कर सकते हैं। जब तक आप चीजों को कॉमा से सेपरेट करके प्रिंट के अंदर लिखेंगे वो चीजें एक के साथ एक जुड़ती जाएंगी और यहाँ पे अच्छे से प्रिंट हो जाएंगी। ठीक है, एक और ट्राई करते हैं। तो यहाँ पे, यहाँ पे एक मैंने ऑलरेडी कोड लिखा हुआ है कि हम पूछेंगे किसी बॉलीवुड एक्टर के बारे में। ठीक है, हम यूजर से पूछेंगे एक बॉलीवुड एक्टर का नाम दो, वो हम एक्टर वेरिएबल में स्टोर करेंगे, और फिर हम पूछेंगे एक किसी जगह का नाम दो, वो हम जगह में स्टोर करेंगे, और फिर हम कुछ प्रिंट करेंगे मजेदार उन दोनों चीजों को यूज करके, लेकिन एक ही लाइन में। हम बीच-बीच में कॉमा डालेंगे ताकि वो चीजें एक साथ जुड़ती जाएं और एक ही लाइन में प्रिंट हो जाए। ठीक है, मैंने अपना स्क्रीन क्लियर किया, यहाँ से कोड कॉपी किया और अब हम रन क्लिक करेंगे। मुझे एक बॉलीवुड एक्टर का नाम दो, एस आर के, मुझे एक जगह का नाम दो, हम लिखते हैं पेरिस, और फिर कंप्यूटर ने बोला मुझे नहीं लगता कि एस आर के पेरिस में है। ठीक है, तो यहाँ पे आप जो चाहें वो प्रिंट कर सकते हैं, लेकिन आप ये याद रखिए कि जो भी चीज़ें आप प्रिंट कर रहे हैं, आपने यहाँ पे टेक्स्ट डाला कि मुझे नहीं लगता, फिर आपने यहाँ पे एक्टर का नाम डाला एस आर के, फिर आपने जगह का नाम डाला, फिर आपने फिर से एक टेक्स्ट डाला। आपने यहाँ पे चार चीज़ें एक के साथ एक जोड़ी, लेकिन याद रखिएगा उसके बीच में कॉमा ज़रूर होना चाहिए। ठीक है, आप एक बार पॉज करें, खुद ट्राई करें और फिर हम देखेंगे क्या-क्या और सिली मिस्टेक्स होती हैं जो हम लोग मान्य तौर पे करते रहते हैं कोडिंग के साथ। कुछ कॉमन एरर्स, कुछ सामान्य गलतियां हम देखेंगे, लेकिन पहले पॉज करें और ये ट्राई करें। ऑलराइट दोस्तों, तो अब हम देखेंगे कुछ कॉमन एरर्स, कुछ सिली मिस्टेक्स, सामान्य गलतियां जो कोई भी कोडर कर सकता है। हम देखेंगे उसको कैसे पहचानें और कैसे ठीक करें। ठीक है, है यहाँ पे हम ये कोड को कॉपी करके यहाँ पे प्रिंट करेंगे। ठीक है, हमने यहाँ पे डाला और हम रन बटन दबाते हैं। हम्म, तो Replit ने हमें यहाँ पे एरर दिया कि एरर आ रहा है प्रिंट आपका नाम और उसके बाद जो डबल कोट्स है उसके ऊपर एरर दिखा रहा है। और यहाँ पे सिर्फ हमें इतना बताया है कि इनवैलिड सिंटैक्स है, कुछ आपने कुछ लिखने में गलती की है। तो अगर आपको याद हो, कॉन्कैटिनेट करने के लिए यानी चीज़ों को साथ में जोड़ने के लिए कॉमा की बहुत ज़रूरत होती है, कॉमा होना ही चाहिए, तो वो यहाँ पे मिसिंग है। ठीक है, तो चलिए इसको ठीक करते हैं। यहाँ पे हम एक कॉमा पहले डालेंगे जहाँ पे ये एरर दिखा रहा है। रन करते हैं। हम्म, अब यहाँ पे फिर से इसने एरर दिखाया और ये फिर से कॉमा के लिए कंप्लेन कर रहा है कि आपने यहाँ पे कॉमा नहीं डाला। तो चलिए फिर से कॉमा डालते हैं। अब हम रन करेंगे। फिर एक एरर आया क्योंकि यहाँ पे तीसरा कॉमा भी मिसिंग है। हम चार चीजें जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, आपका नाम, क्या सोचती हैं, कौन सा साल और ये आखिरी वर्ड में। ठीक है, हम चार चीजें जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं तो हमें उन चारों के बीच में कॉमा चाहिए, यानी कि तीन कॉमा होने चाहिए। अब हम रन करते हैं। ओके, अब ये रन हुआ। आपका नाम, मेरा नाम ऐश्वर्या, ये कौन सा साल है, ये हजार, ये है 2022। तो यहाँ पे प्रिंट कर दिया। ऐश्वर्या सोचती हैं कि हम हैं 2022 में। ठीक है, ये आपका एरर ठीक हो गया। हम अब एक और एरर देखते हैं। यहाँ से फिर से कोड कॉपी करेंगे, जो भी यहाँ पे आया उसको हम डिलीट करके यहाँ पे पेस्ट करेंगे। चलिए रन करते हैं। ये अब रन हो गया। यहाँ पे आपका नाम क्या है, मैंने अपना नाम डाला ऐश्वर्या, कौन सा साल है, फिर से 2022।
यहाँ पे प्रिंट हुआ आपका नाम सोचता है कि हम कौन सा साल में हैं। तो अब यहाँ पे क्या गलती हुई, इसने प्रिंट ठीक से कर दिया, कोई एरर नहीं था, लेकिन लेकिन हमें जो चाहिए था वो नहीं प्रिंट हुआ यहाँ पे, ठीक है। हमें चाहिए था यूजर का नाम वो प्रिंट हो और जो साल यूजर बता रहा है वो प्रिंट हो। तो यहाँ पे गलती ये है कि आपने सारा का सारा डबल कोट्स के अंदर डाल दिया है। ऐसा नहीं करना है। जो आपको वेरिएबल चाहिए वो आप वेरिएबल लिखेंगे डबल कोट्स के बिना, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लिखा आपका नाम, क्योंकि जो वेरिएबल के अंदर मुझे चीज़ है वो चाहिए, आपका नाम। सोचता है कि हम यहाँ तक ये टेक्स्ट प्रिंट हो जाएगा, फिर से कॉमा, कौन सा साल, कौन सा साल वेरिएबल है, तो यहाँ पे वेरिएबल आ गया, इसको हम डबल कोट्स में नहीं डालेंगे। और फिर से एक और कॉमा, सॉरी यहाँ पे कॉमा था, और फिर से हम यहाँ पे डबल कोट्स लिखेंगे। यहाँ पे मैंने कौन सा साल मिस कर दिया, कौन सा साल, ओके, तो ये हो गया। अब यहाँ पे हमने तीन कॉमा डाले क्योंकि हम चार चीजों को एक साथ जोड़ रहे हैं। आपका नाम वेरिएबल, सोचता है कि टेक्स्ट, कौन सा साल, फिर से वेरिएबल में है टेक्स्ट, ठीक है। अब हम इसको रन करेंगे। यहाँ पे इसने पूछा आपका नाम ऐश्वर्या, कौन सा साल है 2022। ऐश्वर्या सोचता है कि हम 2022 में हैं। अब यहाँ पे सोचता है, सोचती है, वो आप अपने हिसाब से ठीक कर सकते हैं कि लड़के का नाम है या लड़की का नाम है, ठीक है। लेकिन ये आपके कुछ सिली मिस्टेक्स, कुछ सामान्य एरर होते हैं जो हमेशा होते रहते हैं और आपको इनको ठीक करना आना चाहिए। फिर से दोस्तों, अगर आपको थोड़ी और प्रैक्टिस चाहिए तो मैंने अगले चैप्टर में कोड ब्रेक कर दिया है, प्लीज उसको जाके फिक्स करें और देखें क्या आप उसमें गलतियां ढूंढ सकते हैं, ठीक है। पॉज करें, अगले चैप्टर में जाएं और मेरा कोड फिक्स करें। ऑल राइट दोस्तों, सो उम्मीद है आप लोगों ने मेरा कोड फिक्स किया होगा। अब हम आते हैं हमारे तीसरे दिन के चैलेंज पे। तो दोस्तों, I am sure आप सबने मैगी में कुछ कुछ अलग-अलग प्रकार की चीज़ें हमेशा डाली होंगी। हम लोग स्कूल में मैगी में अंडा डालते थे, वेजिटेबल्स कभी नहीं डाली, बहुत लोग डालते थे, मैंने कभी नहीं डाली। लेकिन ये है आपका आज का चैलेंज। आप एक मैगी की रेसिपी बनाएंगे जिसमें आपको जो भी फंकी, जो भी मज़ेदार चीज़ें, जो भी अलग प्रकार की चीज़ें डालनी हो वो आप डाल सकते हैं, ठीक है। इसमें आप यूज़र से कुछ इनपुट लीजिए, यूज़र से कुछ हट के चीज़ें पूछिए कि जैसे यूज़र का सबसे अच्छा पौधा, प्लांट कौन सा अच्छा लगता है, किसी मसाले का नाम, किसी घर की घर की किसी चीज़ का नाम, जो भी कुर्सी, टेबल, चेयर, कुछ भी चीज़ का नाम, आप वो सब चीज़ें यूज़र से लें और फिर उसको एक मज़ेदार रेसिपी में एक साथ जोड़ के प्रिंट करें, ठीक है। तो मैं आपको आउटपुट दिखाऊंगी, मैं आपको सोल्यूशन नहीं दिखाऊंगी, मैं आपको आउटपुट दिखाऊंगी कि ये कैसा लग सकता है। तो यहाँ पे मैंने रन दबाया, इसने मुझसे पूछा एक पौधे का नाम दो, आ, जैसे मैंने बोला गुलाब का फूल, आ, एक मसाले का नाम दो, हम बोलते हैं हल्दी, एक घर की वस्तु, घर की किसी चीज़ का नाम बताओ, मैंने बोला कुर्सी।
फिर इसने प्रिंट किया, आज रात का खाना हल्दी गुलाब मैगी के साथ और कुर्सी के ऊपर। ठीक है, तो आप इसमें कुछ भी बना सकते हैं। आप चाहिए आप खुद कोड कीजिए, कुछ भी मज़ेदार रेसिपी बनाइए, ज़रूरी नहीं है मैगी हो, कुछ भी हो सकता है। लेकिन आप जो भी बनाएं वो सोशल मीडिया पे शेयर करना मत भूलिएगा। हमेशा की तरह आपके ब्राउज़र पे जो यूआरएल है, जो यूआरएल है वो कॉपी करें, आप पेस्ट करें और Replit 100 days hashtag hashtag use करके सोशल मीडिया पे डालें और हमारे साथ शेयर करें। सो लोग आपकी रेसिपी देख सकते हैं, कुछ भी मज़ेदार रेसिपी बना सकते हैं और आप ये सोशल मीडिया पे शेयर करें। हमें इंतज़ार रहेगा देखने का कि आप लोग क्या-क्या बनाते हैं। तो ये था तीसरा दिन। अगले दिन, चौथे दिन में हम मिलेंगे और हमने जो सब भी अब सीखा, हम उन सब सारी नॉलेज को, सारी स्किल्स जो हमने सीखी, इन सबको कंबाइन करके कुछ बहुत ही कूल बनाने वाले हैं। ओके, सो कल मिलते हैं।